हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम एकदम नए तरीके की रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखा है और अब हम इसमें छः से सात आलू लेंगे। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ के आलू को अच्छे से छील कर धो लिया है और अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे। एक कप Soya Chunk या सोया बड़ी लेंगे। यहाँ मैंने बड़े साइज़ का Soya Chunk का यूज़ किया है। और अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के रफली कट किए हुए प्याज डालेंगे और एक मीडियम साइज़ का बिल्कुल पका लाल टमाटर डालेंगे। और अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसमें चार से पाँच सूखी लाल मिर्च डालेंगे। और अब हम इसमें दस से बारह लहसुन की कलियां डालेंगे, एक टुकड़ा अदरक का डालेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे हम इसमें उबाल आने देंगे और अब हम इसे स्पैचुला से एक बार अच्छे से पानी में मिला लेंगे। और ये देखिए पानी में बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। और अब हम इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पे पाँच से दस मिनट के लिए पकने देंगे। डिपेंड करता है कि आपका आलू कितने देर में पकेंगे। और आप देख सकते हैं आलू और सारे इंग्रेडिएंट को पकते हुए दस मिनट हो गया है और देखिए प्याज और टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं, आलू भी सॉफ्ट हो गया है। और इस टाइम पे हम इसमें से प्याज, टमाटर, काश्मीरी लाल मिर्च, लहसुन, अदरक सारे इंग्रेडिएंट को हम एक एक करके कढ़ाई में से निकाल लेंगे और इसे प्लेट में इस तरीके से फैलाकर ठंडा होने देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे इंग्रेडिएंट को एक एक करके प्लेट में निकाल लिया है। इस रेसिपी को एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना के देखें, बच्चों को तो ये बहुत पसंद आएगा। हमें इसे बनाने के लिए ना तो क्रीम चाहिए ना ही दही, और बिना किसी झंझट के हम इसे घर के बेसिक इंग्रेडिएंट से इजीली बना सकते हैं।
और अब हम आलू चेक करेंगे और आप देख सकते हैं आलू भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है।
और ये स्पैचुला से इजीली कट हो रहा है। इसका मतलब है कि आलू भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। हमें इसे इतना ही पकाना है। और अब हम इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें से Soya Chunk या सोयाबीन और आलू को भी अलग बर्तन में निकाल लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने आलू को निकाल के इस तरीके से हाफ टुकड़ों में कट कर लिया है। आप इसे अपने पसंद के टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। और सेम कढ़ाई को हम एक बार फिर से गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। यहाँ मैंने सरसों का तेल का यूज़ किया है, आप किसी भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं।
ऑयल हमारा गर्म हो गया है और अब हम इसमें एक एक करके उबले हुए और कटे हुए सारे आलू को डाल देंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, जिससे हाई फ्लेम पे आलू को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है। तो हम इसे सुनहरा या गोल्डन कलर आने तक हम इसे इस तरीके से चलाते हुए, पलटते हुए और अच्छे से आलू फ्राई होने देंगे। इसकी ग्रेवी बनाने के लिए ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। यहाँ मैंने टमाटर को कट कर दिया था, जिससे इजीली टमाटर भी ठंडा हो गया है। और अब हम एक एक करके सारे मसाले को ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। यहाँ मैंने मसाला को पीसने के लिए चटनी वाले जार का यूज़ किया है। अगर आपका मसाला ज़्यादा हो तो आप इसे बड़े वाले जार में पीस लें। और ये देखिए हमारा ग्रेवी के लिए पेस्ट बनके बिल्कुल तैयार है। और अब हम आलू को चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं आलू भी हमारे अच्छी तरीके से सुनहरा या गोल्डन कलर के फ्राई हो गए हैं। हमें इसे इतना ही फ्राई करना है और अब हम इसे एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे और इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, जिससे आलू हमारे ओवर कुक नहीं होंगे और ये बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने सारे आलू को एक एक करके प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम बचे हुए तेल को एक बार फिर से अच्छे से गर्म होने देंगे और आप देख सकते हैं तेल हमारा गर्म है। हम इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे,
एक तेज पत्ता को तोड़कर डालेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने थोड़े से सूखे गरम मसाले लिए हैं। आधा चम्मच जीरा, चार से पाँच काली मिर्च, दो इलायची, तीन से चार लौंग, जावित्री और दो से तीन टुकड़ा यहाँ मैंने दालचीनी का लिया है और एक सूखा मिर्च। इन सभी को हम तेल में डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पाँच से दस सेकंड के लिए अच्छे से क्रैक होने देंगे या पकने देंगे। और अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए मसाले डालेंगे। मसाले डालकर
एक मिनट के लिए गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे मसाले को हम चलाते हुए अच्छे से एक मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे मसाले का मॉइस्चर जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए मसाले को यहाँ मैंने अच्छे से भून लिया है और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें बाकी सारे सूखे मसाले डालेंगे।
सबसे पहले हम इसमें स्वाद अनुसार या एक चम्मच नमक डालेंगे,
आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच से कम हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। तीखे के लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इन सभी मसालों को मीडियम फ्लेम पे ही स्पैचुला से चलाते हुए हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे मसाला हमारे ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे और बीच-बीच में हम इसे इस तरीके से चलाते रहेंगे, जिससे मसाला हमारे जलेंगे नहीं और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा।
मसालों को हमें तब तक भूनना है जब तक मसाले कढ़ाई ना छोड़ने लगे। और आप देख सकते हैं मसालों को भूनते हुए पाँच मिनट हो गया है और मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन भी गए हैं और मसालों का कच्चापन ख़त्म हो गया है। और अब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू डालेंगे। आलू डालकर हम इसे भी मसालों के साथ अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए आलू के ऊपर मसालों का बहुत अच्छा सा लेयर कवर हो गया है और इस टाइम पे हम इसे मसालों के साथ एक मिनट के लिए भून लेंगे। और अब हम इसमें बॉईल किए हुए Soya Chunk या सोया बड़ी डालेंगे और Soya Chunk डालकर हम इसे भी मसालों के साथ और आलू के साथ अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे Soya Chunk या सोया बड़ी में भी मसालों का फ्लेवर अंदर तक जाएगा। और इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे चलाते हुए पाँच मिनट के लिए दोनों इंग्रेडिएंट के साथ भून लेंगे। और अब यहाँ मैंने सेम ही ग्राइंडिंग जार में आधा ग्लास पानी डाल दिया था और सेम ही मसाले वाले पानी को हम सब्जी में डालेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे, जिससे पानी या ग्रेवी हमारा जल्दी से गर्म हो जाएगा। और अब हम इसमें आधा गिलास और पानी डालेंगे और आप देख सकते हैं ग्रेवी का कंसिस्टेंसी इस तरीके का होना चाहिए। और अब हम इसे कवर करके
हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे ग्रेवी हमारा बहुत अच्छे से पक जाएगा। और ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, हम इसे चेक कर लेंगे।
और रेसिपी भी हमारी अच्छे से पक गई है। और इस टाइम पे हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी की जगह आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं। और इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे। और अब हम सब्जी को स्पैचुला से चलाते हुए गरम मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं सब्जी हमारा बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो गया है। हम इसमें एक हरा मिर्च डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और चलिए अब हम इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं आलू सोया बड़ी की सब्जी या रेसिपी हमारा बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो गया है। इस तरीके से आप घर पे ज़रूर बनाएं, बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। और आप इसे पूरी, पराठा, चपाती किसी के भी साथ खाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगेगा। इसे यहाँ मैंने रोटी के साथ सर्व किया है। इस तरीके से सोयाबीन बनाएंगे तो चिकन और पनीर सभी खाना भूल जाएंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और
अधिक से अधिक शेयर करें। मिलती हूँ मैं एक और नई रेसिपी।